आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Vexillary aestivation is the characteristic of the family. इस क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है कि जो Vexillary aestivation होती है वो हमें कौन सी family में मिलती है। पहले तो हम ये देखते हैं कि aestivation क्या होता है। Aestivation होता है अरेंजमेंट ऑफ फ्लावर, कि जो फ्लावर में पेटल्स हैं वो किस तरीके से अरेंज्ड हैं, राइट। उस तरी उसको हम क्या बोलते हैं, aestivation. फ्लावर में बेसिकली हमारी पेटल्स आते हैं, राइट। पेटल्स की अरेंजमेंट बेसिकली आती है। अब ये देखते हैं कि Vexillary का क्या मतलब होता है। Vexillary बेसिकली इस Vexillary aestivation का क्या मतलब होता है, अब हम वो देखते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जो एक स्टैंडर्ड पेटल होती है वो ओवरलैप करती है टू लेटरल पेटल्स को। कैसे? ये जो है ये क्या है, ये हमारी एक स्टैंडर्ड पेटल है, राइट। वो क्या करती है, ओवरलैप करती है दो लेटरल पेटल्स को, राइट। इसको ओवरलैप करती है and later overlapping the two interior petals. उसके बाद ये ओवरलैप करती है किसको, ये इंटीरियर पेटल्स को, ठीक है। ऐसे में जब पेटल्स अरेंज्ड होते हैं तो हम उसे Vexillary कहते हैं। ये क्या है हमारी स्टैंडर्ड वाली, ठीक है। और ये वाली क्या है हमारी, ये हमारी होती है लेटरल पेटल्स जिसे हम बोलते हैं विंग्स। और जो ये उसके नीचे आती हैं ये हमारी होती है इंटीरियर पेटल्स, इसे हम क्या बोलते हैं, कील, ठीक है। ये अरेंजमेंट होता है किसका, Vexillary का। अब हमसे ये पूछा गया है कि ऐसी अरेंजमेंट हमें कौन सी family में मिलती है, तो वो है option one, that is Fabaceae. Fabaceae क्या है हमारी, लेग्यूम्स की family. ऑल जो जितने भी लेग्यूम्स हैं वो इस family में इंक्लूडेड हैं, ठीक है। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या हुआ, ऑप्शन वन, फैबिएसी।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।